Hello friends, welcome to your own channel abcabout English. This is Aparna और जैसा कि आपकी स्क्रीन पर विजिबल है, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कंजंक्शंस यानी कि and but और और से रिलेटेड एक Exercise. And but और और कंजंक्शंस होते हैं और इनका यूज आज हम देखने वाले हैं। तो चलिए विदाउट एनी डिले करते हैं स्टार्ट। एंड का हम हिंदी अगर देखें तो होता है और, बट का होता है किंतु परंतु, और और का होता है या। तो देखिए दो और दो से ज़्यादा sentences को जोड़ने के लिए यूज़ किया जाता है कंजंक्शंस। और भी बहुत सारे कंजंक्शंस होते हैं तो जिसको वन बाय वन हम अदर वीडियोस में भी कवर करेंगे, सो डोंट वरी। अभी बात करते हैं and but और और की। हिंदी हम जान चुके हैं, अब जानते हैं कि कैसे यूज़ करते हैं। देखिए एंड का यूज़ कब होता है? एंड का यूज़ तब होता है जब हमें दो चीज़ें ऐसी दी गई हो, ठीक है, जो दोनों ही पॉजिटिव जा रही हों, ठीक है, दोनों ही पॉजिटिव हैं तो हम एंड का यूज़ करते हैं, दोनों ही नेगेटिव हैं तो हम एंड का यूज़ करते हैं, ठीक है। एक जैसी चीज़ों को बताने के लिए, एक जैसी, अ, sentence को जोड़ने के लिए हम एंड का यूज़ करते हैं। पर बट का केस जो होता है ना, बट का केस इस तरीके से होता है कि एक आपका sentence या एक आपकी बात पॉजिटिव जा रही है, दूसरी बात आपकी नेगेटिव जा रही है, तो आप बट का यूज़ करेंगे, ठीक है। सो और का यूज़ हम तब करते हैं जब चॉइस का केस हो, लाइक दो में से आपको एक चॉइस करना हो, एक चुनना हो कोई चीज़, या तो आप ए चुन लो, ए बॉक्स चुन लो, या तो बी बॉक्स चुन लो, तो उस केस में हम और का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो चलिए करते हैं स्टार्ट, और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा जब हम एग्जाम्पल के थ्रू करेंगे। सो हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल है, तो शी कैम ऑन टाइम, वह तो समय पर आई, dash her husband was late again, पर जो उसका हस्बैंड था ना वो लेट था फिर से। तो चलिए देखिए यहाँ पर ऑन टाइम आने की बात करें, यानी पॉजिटिव सेंस में बात करें, पर उसका जो हस्बैंड है वो लेट आया, देन नेगेटिव केस में चला गया, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, तो हम यूज करेंगे बट का। She came on time but her husband was late again, पर या किंतु परंतु का केस बनता है। नेक्स्ट sentence की बात करते हैं तो would you like tea dash coffee. अब देखिए वुड यू लाइक टी या कॉफी के सेंस में बात कर रहे हैं, चॉइस है कि आप चाहे चाय पी लीजिए या फिर कॉफी ले लीजिए, तो यहाँ पर हम यूज करेंगे और का, ठीक है। कोई डाउट है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट sentence है हमारा, I met a beautiful dash friendly girl at the party. देखिए यहाँ पर जो चीज है ये ब्यूटीफुल है, ब्यूटीफुल एक बेटर यानी गुड क्वालिटी है, पॉजिटिव क्वालिटी है, फ्रेंडली भी एक पॉजिटिव क्वालिटी है। तो वो कहना चाह रहा है कि मैं ब्यूटीफुल और फ्रेंडली गर्ल से मिला, ठीक है, पार्टी में। तो देखिए दोनों ही पॉजिटिव सेंस में जा रहे हैं, तो हम यहाँ पर एंड का यूज करेंगे। एंड का यूज दोनों ही पॉजिटिव या दोनों ही नेगेटिव सेंस में अगर होती है, दोनों एक जैसी चीजें होती हैं, तो हम एंड का यूज करते हैं। हम यहाँ पे अगर बट लगा देते हैं, यानी कि I met a beautiful but friendly girl, तो ये गलत हो जाता है क्योंकि यहाँ पर एक पॉजिटिव और नेगेटिव होना चाहिए था। सो नेक्स्ट sentence की बात करते हैं, सूनर डैश लेटर, जल्दी या देर से। I will find out the truth, मुझे सच का पता चल ही जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे सूनर और लेटर का केस है, जल्दी या फिर देर से, पर मुझे सच का पता चल ही जाएगा। नेक्स्ट sentence की बात करते हैं, she was exhausted, वो क्या हो गई थी, एग्जॉस्ट हो गई थी। Dash she was happy because she had finished the job on time, पर वो हैप्पी भी थी, ठीक है, वो एग्जॉस्ट थकी हुई तो थी, पर वो हैप्पी भी थी क्योंकि उसने अपना टाइम पर जॉब कंप्लीट कर लिया था। ठीक है, यहाँ पर आप समझ ही गए होंगे क्या आएगा, एग्जॉस्टेड यानी थका हुआ होना, यानी कि नेगेटिव चीज की बात कर रहे हैं, नेगेटिव बात हो रही है, और अगले ही sentence में पॉजिटिव यानी कि वो हैप्पी भी थी, तो यहाँ पर यूज होगा but का। तो देखिए, आपको and but और और के केस में सोचना नहीं पड़ना चाहिए कि आप सोच में पड़ जाए कि क्या यूज करें। ठीक है, सो आप जब उसको पढ़ेंगे sentence को, आपको अपने आप समझ में आएगा कि और का यूज होगा एंड का या but का। बहुत ही सिंपल यूज है और ये तीनों ही वेरी बेसिक conjunction कहे जाते हैं। Conjunction क्या होता है, किस, सो किस तरीके से sentence में इसका use किया जाता है और अदर parts of speech क्या होते हैं, इसके लिए वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल है। आप तो आप वहां से जाकर चैनल पर अदर वीडियोस भी रिलेटेड टू conjunction exercises देख सकते हैं। I can walk dash I can't fly. अब यहाँ वो चल तो सकता है but वो फ्लाई नहीं कर सकता। ठीक है, तो एंड तो आएगा नहीं क्योंकि सेम सेम चीज की बात नहीं हो रही है, पॉजिटिव पॉजिटिव या नेगेटिव नेगेटिव की नहीं हो रही है। ठीक है, तो यहाँ पर आएगा but, कि मैं चल तो सकता हूँ but उड़ नहीं सकता। ठीक है, it's late, देर हो गई है, डैश I am tired, और मैं टायर्ड भी हूँ। ठीक है, so it's late and I am tired. अब क्यों आया एंड? क्योंकि लेट होना भी एक नेगेटिव बात है और टायर्ड होना भी एक नेगेटिव बात है। तो जब एक जैसी चीज आप चलाते हो, एक जैसी बात कहना चाहते हो, तो एंड का यूज किया जाता है। नेक्स्ट sentence की बात करें, फ्रूट्स टेस्ट गुड, फ्रूट का टेस्ट अच्छा है। It's healthy for your body. यहाँ पर भी देखिए सेम चीज की बात हो रही है, सेम एस्पेक्ट की बात हो रही है। यहाँ भी sentence का सेंस अच्छा पॉजिटिव निकल रहा है, अदर sentence का सेंस भी पॉजिटिव ही है, तो हम यूज करेंगे एंड कि fruits taste good and it's healthy for your body. I am afraid of dogs, मैं डॉग से बहुत डरती हूँ। Dash I am not afraid of cats, but मैं तो किससे नहीं डरती, कैट से नहीं डरती। तो यहाँ पर but का यूज होगा। एक sentence पॉजिटिव में जा रहा है, दूसरा sentence नेगेटिव में जा रहा है। Is it a new house, क्या ये नया हाउस है?
एन ओल्ड हाउस या फिर ये एक ओल्ड हाउस है। तो यहाँ पर बात किसकी हो रही है? दोनों में से एक चुनने की बात हो रही है। चॉइस ऑफ वन का केस है तो और का यूज होगा, या का केस होगा is it a new house, क्या ये नया हाउस है या फिर ओल्ड हाउस है। अब देखिए यहाँ पर sentence में मैंने गलत मार्क लगाया था, क्वेश्चन मार्क लगाना था क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, it was an easy test हुए, तो बहुत इजी टेस्ट था। डैश आई फेल, पर फिर भी मैं फेल हो गया। तो बट का केस है क्योंकि टेस्ट तो इजी था बट किंतु मैं फेल हो गया। I didn't like the idea, मुझे आइडिया पसंद नहीं था। Dash agree to do it, पर फिर भी मैं एग्री हो गया। पर किंतु परंतु का केस है तो यहाँ पर क्या आएगा? But. In summer it's hot dash sunny, ये हॉट भी है सनी भी है, तो क्या कहेंगे यहाँ पर? And, it's hot and sunny. Next sentence की बात करें, we can go by bus, हम बस से भी जा सकते हैं। डैश वी कैन वॉक, या फिर हम वॉक भी कर सकते हैं। ठीक है, अब या फिर का केस है, उस तरीके से sentence है, तो दो में से एक की चॉइस करनी है हमें, तो हम और का यूज करेंगे। ठीक है, we can go by bus और वी कैन वॉक, हम या तो बस से जा सकते हैं या फिर वॉक कर सकते हैं। नेक्स्ट की बात करें, I can't remember his face, मैं उसका फेस याद नहीं कर सकती। Dash I know his face from somewhere. ठीक है, तो बट का केस होगा, मतलब अभी तो याद नहीं कर सकती उसका फेस, बट मैंने कहीं ना कहीं देखा है। I know his face from somewhere, कहीं ना कहीं देखा है बट मुझे याद नहीं आ रहा है। किंतु का केस है, परंतु का केस है। नेक्स्ट sentence की बात करते हैं, तो अगला sentence हमारा है the bus stopped at the station, bus stop हो गई स्टेशन पर। डैश पैसेंजर्स गॉट ऑफ, और पैसेंजर क्या करे, निकल गए वहाँ से, बाहर हो गए, उतर गए। ठीक है, तो एंड आएगा यहाँ पर क्योंकि स्टॉप हुई तभी तो उतरेंगे ना। I want to spend my holidays either in Paris dash in London. यहाँ पर देखिए पेरिस में या फिर लंदन में हॉलीडे स्पेंड करना चाहता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर किसका कैसे, और आइदर के साथ तो वैसे भी जोड़ा बनता है और का, ये भी आप याद रखिए, आइदर के साथ और का, नाइदर के साथ नॉर का। अगर यहाँ पे हम नाइदर लिख देते ना, नाइदर के साथ, तो यहाँ नॉर आता। ठीक है, ये भी कंजंक्शंस ही होते हैं। नेक्स्ट sentence की बात करें, this worksheet is fun dash it's easy. अब अच्छा फन तो है और इजी भी है, दोनों पॉजिटिव हैं, तो यहाँ पर एंड का यूज होगा। ठीक है, he is a good actor, ये बहुत अच्छा एक्टर है, वह एक अच्छा एक्टर है। Dash dash he isn't famous, पर वो क्या है, फेमस नहीं है। तो यहाँ पर एक तो बहुत अच्छी क्वालिटी की बात कर रहे हैं, दूसरे में नेगेटिविटी बता रहे हैं, तो यहाँ पर बट का केस आएगा।
ठीक है। इट्स अ नाइस, अब अच्छा ये वाला जो ट्वेंटीथ sentence है ना, ट्वेंटीथ, ठीक है, तो ये मैं चाहूंगी कि आप करें। It's a nice gift dash I don't like it, ठीक है, ये एक अच्छा गिफ्ट है, मुझे पसंद नहीं है। तो यहाँ पर क्या आएगा, और मुझे पसंद नहीं है, किंतु मुझे पसंद नहीं है, या, या मुझे पसंद नहीं है, या आपके ऊपर छोड़ा है। मुझे कमेंट सेक्शन में आप इसका आंसर ज़रूर दीजिए ताकि मुझे भी लगे कि ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो चुका है। तो आज के लिए इतना ही। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, बट कुछ ना कुछ करके जाइए, ठीक है, नोट्स बना के जाइए। और चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, see you.
So how was it? You like it? Right? Yippee! Comment us if you have any doubt. Don't forget to like, share and subscribe to our channel. We will meet in the next video. Goodbye.